अरे भट्ती तो हर वक्त खुली रहती है जैसे कि असराब नहीं संजीब नहीं हो भुजूर्ग कहते थे कि दबादारू का इंताजाम होना चाहिए नजाने कब जरूरत आन पड़े लेकिन दबा का इंताजाम तो नहीं हो पाया यहां दारू 24 घंटे उपलब्द मिल जाएगी यह तस्बीरें हैं उत्तर प्रदेश के जनपत पीली बीट के बीसलपुर छेतर के मानपुर की जहां एक ब्यक्ति कितने बुलंद होसलों के साथ कह रहा है अरे भट्टी तो हर वकत खुली रहत यह समझ नहीं आ रहा कि इस को रुनाकाल के समय सभी के लिए नियम प्रतिबंद लागू किये गए हैं उसके बाब जूस सुबा साथ बजे ब्रह्म मावरत में ठेका देशी सराव किसके आदेश पर खोली जा रही है सुबा साथ बजे मानपुर में दारू बित्रित होने लगती है और समर पड़ तो इतना है सेल्समें साहप का अगर दुकान प्राताकाल किसी मजबूरी के बस न खुल पाई तो आप सुबा साथ बजे उनके घर चले जाओ आप खुदी सुनिये ग्रहत की जुबानी तो सुना आपने अब 24 गंटे सेवा में ततपर मानपुर ठेका देशी सराथ के सेल्समें की ततपरता को देख कर लग रहा है जैसे इस से बड़ा समाज से भी पूरे हिंदुस्तान में कोई है ही नहीं प्रदान मंत्री को मानपुर के समाज से भी जनता की सेवा में दारूप लब्द कराने वाले सेल्समें को ततकाल प्रवाव से दजबारा प्रुसकार तुदी देने चाहिए धन्य है ये सेल्समें जो अला अधिकारियों को लगातार चुनोती दे रहा है शासन प्रशासन के नियमों को तोड़ कर ये सेल्समें अधिकारियों के मूँ पर तमाचा मार रहा है एक तो सुबह साथ बज़े दारूप लब्द कराता है उसके बाद अधिक दामों में बेच रहा है इन सब को देखने के बाद लगता है कि सेल्समें पर आवगारी विबाद आवहरी नजर आ रहा है यही कारण है कि लगातार नियमों को तोड़ता ये सेल्समें किसी की एक नहीं सुनता और अधिकारी भी इस उर कोई कारबाई करते नजर नहीं आ रहे देखना आईए है कि आखिर कब ब्रह्म महुरत में ठेका दिसी सराप के कपाट खुलना बंदो होंगे यूपी अपडेट के लिए सरत कुमार दुबे की रिपोर्ट